कठिनाई भी रोक सके ना, ऐसा विश्वास जगाना। जीत हमारी निश्चित होगी जब हमने है मन में ठाना। हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस इंफॉर्मेटिव ट्रेनिंग वीडियो में। फ्रेंड्स, मैं बहुत सारे कॉर्पोरेट्स में जब ट्रेनिंग देता हूं तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें मेरे सामने आती हैं जिनमें यदि सुधार किया जाए तो वो कॉर्पोरेट्स अपने बिजनेस को कई गुना बढ़ा सकते हैं। तो आइए आज बात करते हैं एक ऐसे बिजनेस फार्मूला की जिसका प्रयोग करके आप अपने बिजनेस को 40 टू 50 परसेंट इंक्रीज कर सकते हैं। The art of follow up, अपने ग्राहक का फ़ॉलोअप कैसे करें और what should be the basic steps when you are going to follow your client. यदि आप अपने ग्राहक को फॉलो करना चाहते हैं तो उसके स्टेप्स क्या होने चाहिए। जब मैं कॉर्पोरेट्स में गया तो मैंने बहुत सारी सेल्स टीम से बात की और उनसे पूछा कि आप मुझे बताएं कि आप सेल डील को मैच्योर करने के लिए अपने क्लाइंट्स को कैसे फॉलो करते हैं और कब तक फॉलो करते हैं। और दोस्तों, जब मैंने उनका जवाब सुना तो मैं दंग रह गया कि उनके फ़ॉलोअप का सिस्टम बिल्कुल भी डेवलप नहीं था। If you really want to get more and more and more sale, you have to follow your client in a systematic way. और ये फ़ॉलोअप का रूल क्या होना चाहिए, कितनी बार फॉलो करना चाहिए, दिन में कितनी बार फॉलो करना चाहिए, कब कब फॉलो करना चाहिए और कब फॉलो नहीं करना चाहिए। यदि आप अपने किसी भी क्लाइंट की डील को मैच्योर करना चाहते हैं और आपका प्रोडक्ट या सर्विसेज इस तरह की हैं कि उसको लेने में कई बार ग्राहक को बहुत अधिक समय निवेश करना पड़ता है, तो आप फ़ॉलोअप के इन चार सिद्धांतों को हमेशा अपने बिजनेस में यूज़ करें। यदि आपने अपने बिजनेस में फ़ॉलोअप के इन चार प्रिंसिपल्स को यूज़ किया तो आप अपनी सेल को 40 टू 50 परसेंट बढ़ा सकते हैं। फ़ॉलोअप में जब मैंने सेल्स टीम से बात की, जब मैंने टेलीकॉलर से बात की, तो मुझे पता चला कि वो लोग कहते हैं कि मैं अपने क्लाइंट्स को 20 बार फॉलो किया, 30 बार फॉलो किया, 50 बार फॉलो किया और जब फ़ॉलोअप के बाद रिजल्ट नहीं आया तो हमने उस कॉल को क्रॉस कर दिया। मैंने पूछा कि यदि आप अपने क्लाइंट को 50 बार फॉलो करते हैं, उसके बावजूद भी डील मैच्योर नहीं होती, तो क्या आप मुझे 50 बार का फ़ॉलोअप बता सकते हैं? जब एक एक करके मैंने टेलीकॉलर से बात की और सेल्स टीम से बात की तो मुझे पता लगा कि वो 50 बार नहीं, उन्होंने पूरे सिस्टमेटिक तरीके से 4 बार भी फॉलो नहीं किया। पहली बार फॉलो करने पर उन्होंने क्लाइंट ने कहा कि अभी मैं एक मीटिंग में हूं, मैं आपसे बाद में बात करता हूं, और टेलीकॉलर ने फर्स्ट फ़ॉलोअप टिक कर दिया। और कुछ देर बाद जब उसने दोबारा कॉल किया तो उसने फिर कहा कि मैं अभी एक मीटिंग में हूं, आप मुझे कुछ देर बाद कॉल करना।
तीसरी बार जब कॉल किया तो क्लाइंट ने कहा कि अब मैं एक हफ्ते के लिए कहीं बाहर जा रहा हूं, मेरे एक हफ्ते के बाद आप फॉलो करना। उसके बाद जब नेक्स्ट टाइम फिर से कॉल किया तो मोबाइल नॉट रीचेबल था। उसके बाद फिर जब कॉल किया तो क्लाइंट ने कहा मैं मीटिंग में बिजी हूं। नेक्स्ट कॉल किया तो क्लाइंट ने कहा कि मैं फैमिली के साथ हूं। नेक्स्ट टाइम कॉल किया तो क्लाइंट ने कहा मैं ड्राइव कर रहा हूं। और उस सेल्स टीम ने मान लिया कि हमने अपने क्लाइंट को 50 टाइम फ़ॉलोअप किया और फ़ॉलोअप करने के बाद भी हमें रिजल्ट ज़ीरो मिला। फ्रेंड्स, अगर हम फ़ॉलोअप के इस प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं तो हम अपने बिजनेस को कई गुना बढ़ा सकते हैं। फ़ॉलोअप नंबर वन, जब आप अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज के सारे इंफॉर्मेशन अपने क्लाइंट को एक बार अच्छी तरह से दे दें तब पहला फ़ॉलोअप माना जाता है। चाहे उसमें आपको 50 बार कॉल करना पड़े, 100 बार कॉल करना पड़े, 200 बार कॉल करना पड़े, जब तक पहला फ़ॉलोअप कंप्लीट नहीं होगा, जब तक आप अपने कंज्यूमर, अपने ग्राहक, अपने यूजर को पूरी इंफॉर्मेशन अपनी तरफ से ना दे दें। फ़ॉलोअप का दूसरा नियम, दूसरे फ़ॉलोअप में अपने ग्राहक की आवश्यकता को समझें और उसकी ज़रूरत के हिसाब से उसे प्रोडक्ट या सर्विसेज सिलेक्ट करें। फ़ॉलोअप का तीसरा सिद्धांत, तीसरे स्तर पर जब आप फ़ॉलोअप करें तो पहले वाले स्तर में आपने अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज की इंफॉर्मेशन दी, दूसरे स्तर पे आपने अपने ग्राहक की ज़रूरतों को समझा और तीसरे स्तर पर अपने ग्राहक से जब तक बात करें जब तक मैच्योरिटी के लिए आपकी मीटिंग फिक्स ना हो जाए। फ़ॉलोअप का चौथा सिद्धांत, मीटिंग करने के बाद आपकी डील कब तक मैच्योर होगी? जब तक आपकी डील मैच्योर ना हो तब तक अपने क्लाइंट को ज़रूर फॉलो करें और उसको बता दें कि सर यदि आप मेरा प्रोडक्ट या सर्विसेज लेने में इंटरेस्टेड ना हो तो प्लीज़ मुझे आप बताएं ताकि मैं कभी भी अनवांटेड कॉल आपको समय असमय ना करूं। और यदि आप फ़ॉलोअप के इन चार सिद्धांतों का अनुकरण करेंगे तो बहुत जल्दी आप अपनी सेल को 40 से 50 प्रतिशत आसानी से बढ़ा सकते हैं। भारत का अगर हर बिजनेसमैन, हर सर्विस प्रोवाइडर इस सिद्धांत का अनुकरण करता है तो वो दिन दूर नहीं जब भारत की इनकम जापान की इनकम से कई गुना बड़ी होगी। क्योंकि दोस्तों, neither a leader nor a bureaucrat have power to convert India into the super power country. Bharat के किसी भी नौकरशाह में या किसी भी राजनीतिज्ञ में ये शक्ति नहीं है कि भारत को एक सुपर पावर कंट्री बना सके, और ये शक्ति है तो आप जैसे बिजनेसमैन में और आप जैसे सर्विस प्रोवाइडर में। यदि आप लाइव ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड करना चाहते हैं या अपने राज्य में ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराना चाहते हैं तो मेरी टीम को कॉन्टैक्ट करें। मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव ट्रेनिंग वीडियो मिस ना हो इसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट अवश्य लिखें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं।